नमस्कार दोस्तों, welcome to student channel में आप लोग का स्वागत है। तो जैसे कि देख सकते हैं न्यू बुक आ गया है volume one railway group D question bank दो हज़ार बाईस का जो एग्जाम हुआ था, दो हज़ार बाईस में जो एग्जाम हुआ था उसका क्वेश्चन आ गया है वॉल्यूम वन तीस शिफ्ट का, तीस शिफ्ट। तो इसमें निन्यानवे शिफ्ट हुआ था, निन्यानवे शिफ्ट हुआ था। इसका वॉल्यूम वन आया तीस शिफ्ट का। एलपी का तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए साइंस का सीरीज चल रहा है इस चैनल पर। अगर नए चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करिए, जिससे होगा और सारे स्टूडेंट को हेल्प हो सकेगा। इसलिए आप लोग को इसका सीरीज चला रहे हैं साइंस का। तो जैसे कि आप लोग इसका जब तीस शिफ्ट लगातार आपको कंटिन्यू कराते रहेंगे, अगर तीस शिफ्ट खत्म हो जाने के बाद आप लोग को इसका पीडीएफ आपको रिवीजन के लिए आपको प्रोवाइड हम कराएंगे। तो चलिए आप लोग शेयर जरूर कीजिए, शेयर कीजिए जिससे मोटिवेट होंगे आप लोग को। हम तीस शिफ्ट लगातार कंटिन्यू आप लोग को हम सॉल्व कराते रहेंगे, इसलिए आप लोग को सपोर्ट चाहिए, आप लोग शेयर जरूर कीजिए। चलिए क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन देखिए किस प्रकार से क्वेश्चन है, क्योंकि न्यू बुक मार्केट में आ गया है तीस शिफ्ट का। तो जैसे कि इसका वॉल्यूम वन है। तो चलिए क्वेश्चन की ओर देखिए, न्यू क्वेश्चन है, क्योंकि ये जो एलपी में बीस में बीस साइंस पूछता है, बीस में बीस आपको इस क्वेश्चन से लगातार आएगा। तो जैसे क्योंकि नया आधारित प्रश्न एनसीईआरटी पर क्वेश्चन इसमें पूछा गया है। तो चलिए क्वेश्चन की ओर देखिए। क्वेश्चन में ये कब का क्वेश्चन है ये आप लोग देख लीजिए। ये क्वेश्चन जो है यह बाईस तारीख आठवां महीना दो हज़ार बाईस फर्स्ट शिफ्ट का, कब का है, फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन इसमें दिया गया। तो जैसे कि आप लोग शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए क्वेश्चन की ओर देखिए, क्वेश्चन किस प्रकार का क्वेश्चन दिया गया। तो जैसे कि देख सकते हैं एक नंबर क्वेश्चन की ओर चलिए। एक नंबर में देखिए क्या कहा गया। एक नंबर में कहा गया भारतीय संविधान के कौन सी विशेषता राज्य स्तर पर और केंद्र में सरकारों के अस्तित्व को संदर्भित करता है। क्वेश्चन में कहा गया भारतीय संविधान का भारतीय संविधान की कौन सी विशेषता राज्य स्तर और केंद्र में सरकारों के अस्तित्व को संदर्भित करती है। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाए। एक का आंसर क्या हो जाएगा, तो एक का आंसर हो जाएगा ऑप्शन इसका बी आंसर होगा संघवाद। क्या जगह, संघवाद। तो देखिए क्वेश्चन में कहा गया जिस प्रकार से क्वेश्चन कहा जाए उस प्रकार से आप ऑप्शन देख सकते हैं। तो चलिए क्या कहा गया क्वेश्चन में, भारतीय संविधान की कौन सी विशेषता राज्य स्तर पर और केंद्र में सरकारों के अस्तित्व को संदर्भित करती है। तो क्या हो जाएगा, संघवाद, ऑप्शन बी आंसर एक का। तो चलिए आगे क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया, जैसे देख सकते हैं पांच नंबर क्वेश्चन, पांच नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया, तो जैसे कि देख सकते हैं, कहा गया भारतीय सेना ने मिसाइलों के निर्माण और आपूर्ति के लिए तेरह इकतीस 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 दशमलव बेरासी करोड़ के अनुबंध पर किसके साथ हस्ताक्षर किए? कहा गया क्वेश्चन में भारतीय सेना ने मिसाइलों के निर्माण और आपूर्ति के लिए इकतीस सौ इकतीस दशमलव बेरासी करोड़ के अनुबंध पर किसके साथ हस्ताक्षर किए? तो बताइए पांच का आंसर क्या हो जाएगा? तो पांच का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका आंसर हो जाएगा Bharat Dynamics Limited, Bharat dyno Dynamics Limited इसका आंसर हो जाएगा। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया, छह नंबर क्वेश्चन देखिए, छह नंबर में क्या कहा गया? छह नंबर में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सी निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता मरुस्थल से संबंध है? क्वेश्चन में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता मरुस्थल से संबंध है? तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? छह का आंसर क्या हो जाएगा? तो छह का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसका आंसर हो जाएगा बरखान। क्या हो जाएगा? बरखान, इसका छह का डी आंसर हो जाएगा। क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया क्वेश्चन में कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता मरुस्थल से संबंध है? तो मरुस्थल से कौन सा संबंध है, चार ऑप्शन बताइए। तो देखिए हिमो ऑप्शन ए में है हिमोड, बी में है जलोढ़ पंख, सी में है टानपुल, तो डी में क्या है बरखान। तो बरखान इसका मरुस्थल से संबंध है, ऑप्शन डी आंसर। चलिए आए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया, जैसे देखिए नाइन नौ नंबर क्वेश्चन को देखिए ध्यान से क्वेश्चन को। नौ नंबर क्वेश्चन में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सी अधिनियम कानून के रूप से एक ग्रामीण परिवार के ऐसे वयस्क सदस्यों का एक वित्तीय वर्ष में एक सौ दिन के वैतनिक रोजगार वैतनिक रोजगार की गारंटी देता है जो रोजगार की तलाश में है और अकुशल शारीरिक शारीरिक श्रम करने की इच्छुक है। क्वेश्चन में कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम कानूनी रूप से एक ग्रामीण परिवार के ऐसे वयस्क सदस्यों का एक वित्तीय वर्ष में एक सौ दिन के वैतनिक रोजगार की गारंटी देता है जो रोजगार की तलाश में है और अकुशल शारीरिक शारीरिक श्रम करने के लिए इच्छुक है। तो बताइए इसका नाइन का आंसर क्या हो जाएगा? तो नाइन का आंसर ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम। तो नाइन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका आंसर निकल कर चलाएगा। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर।
आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया, चलिए देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन में कहा गया कि नीचे दिए गए चित्र ए और बी में दो प्रकार के कोशिकाओं विभाजन को दर्शाता दर्शाया गया, इन संबंध में कौन सा विकल्प निम्न प्रश्नों का सही उत्तर प्रदान करता है। तो क्वेश्चन में कहा गया कि नीचे दिए गए चित्र ए और बी, ए और बी में दो प्रकार के कोशिका विभाजन को दर्शाया गया है, इनके संबंध में कौन सा विकल्प निम्न प्रश्नों का सही उत्तर प्रदान करता है। तो देखिए करना क्या आपको, ऑप्शन ए ए देखिए एक नंबर क्वेश्चन में कहा गया कोशिका विभाजन के प्रकार क्या है। बी दो नंबर में कहा गया विभाजन बी कब और कहाँ होगा। तो करना क्या देखिए ए ये है, बी ये है। तो क्वेश्चन में जिस प्रकार कहा गया उस प्रकार को आपको आंसर देना है। तो जैसे क्वेश्चन में कहा गया कि नीचे दिए गए चित्र में ए और बी में दो प्रकार की कोशिका है, ए और बी में दो प्रकार की कोशिका है तो दर्शाया गया है, इनके संबंध में कौन सा विकल्प निम्न प्रश्न का सही उत्तर प्रदान करता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, अब चित्र देख लिए, क्वेश्चन समझ गए किस प्रकार क्वेश्चन। अब इसका ऑप्शन देखिए, ऑप्शन आपको चलिए बता रहे हैं क्वेश्चन को, क्वेश्चन का जैसे देखिए ऑप्शन में, ऑप्शन में देखिए एम कहा गया, ए नंबर में ऑप्शन एम कहा गया ए समसूत्री विभाजन है, बी समसूत्री विभाजन असमसूत्री विभाजन है। दो में कहा गया एक का ए नंबर में हो गया, एक का दो नंबर। इसमें कहा गया वृद्धि के लिए शरीर की कोशिकाओं में अर्धसूत्री विभाजन होता है। उसके बाद बी में देखिए, बी में कहा गया बी का ए, बी का ए कहा गया ए अर्धसूत्री विभाजन है, बी समसूत्री विभाजन है। <clears throat> उसके बाद देखिए दो नंबर में युग्मकों के निर्माण के लिए जनन कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन होता है। उसके बाद देखिए सी नंबर में, सी का ए देखिए, ए समसूत्री विभाजन है, बी अर्धसूत्री विभाजन है। दो में <clears throat> युग्मकों के निर्माण के लिए जनन कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन होता है। उसके बाद देखिए डी नंबर क्वेश्चन, डी में कहा ए और बी अर्धसूत्री विभाजन है। उसके बाद इसका दो नंबर देखिए, वृद्धि के लिए शरीर की कोशिकाओं में अर्धसूत्री विभाजन होता है। इसमें बताइए इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ग्यारह का आंसर क्या हो जाएगा। ग्यारह का आंसर ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। सी का ए नंबर में ए है समसूत्री विभाजन, ए है समसूत्री विभाजन, बी अर्धसूत्री विभाजन। और उसके बाद दो नंबर में है ए का सी का दो, युग्मकों के निर्माण के लिए जनन कोशिकाओं में अर्धसूत्री विभाजन होता है। समझ गए क्वेश्चन को। इस प्रकार के इसका आंसर हो जाएगा ए का ग्यारह का सी इसका आंसर निकल कर चलाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इस प्रकार से क्वेश्चन इसका दिया गया था। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन बारह नंबर क्वेश्चन देखिए, बारह में कहा गया धातु ऑक्साइड सामान्यतः डैश प्रकृति के होते हैं। क्वेश्चन में कहा गया धातु ऑक्साइड समान डैश प्रकृति के होते हैं। तो बताइए बारह का आंसर क्या हो जाएगा। तो बारह का आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा क्षारीय। धातु होता है क्षारीय प्रकृति का और उसके बाद धातु रहता तो ये हो जाता अम्लीय। तो इसका आंसर होगा बारह का ए आंसर। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन, चौदह नंबर में कहा गया अल्कोहल सोडियम के साथ अभिक्रिया करके निम्नलिखित में से कौन सी गैस का निर्माण करता है। कहा गया क्वेश्चन में अल्कोहल अल्कोहल सोडियम सोडियम के साथ अभिक्रिया करके निम्नलिखित में से किस गैस का निर्माण करता है। तो बताइए चौदह का आंसर क्या हो जाएगा। तो चौदह का आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा हाइड्रोजन। क्या हो जाएगा? हाइड्रोजन। क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया अल्कोहल जो है वो सोडियम के साथ अभिक्रिया करके किस गैस का निर्माण करेगा, तो ये हमको क्वेश्चन में कहा गया। तो इसका क्या हो जाएगा ऑप्शन ए, चौदह का ए हाइड्रोजन इसका निकलकर आंसर चलाएगा। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया, देखिए आगे क्वेश्चन अट्ठारह नंबर क्वेश्चन देखिए, अट्ठारह नंबर में क्या कहा गया। अट्ठारह नंबर कहा गया माल एवं सेवा कर जिसमें मा, माल और सेवाएं दोनों शामिल हैं और भारत सरकार द्वारा इसे भारत द्वारा सरकार द्वारा डैश से प्रभावी रूप में लागू किया गया था। क्वेश्चन में कहा गया कि माल एवं सेवा कर, माल एवं सेवा कर जिसमें माल और सेवाएं दोनों शामिल हैं, भारत सरकार द्वारा डैश से प्रभावी रूप से लागू किया गया था। डैश से प्रभावी रूप से लागू किया गया था। कब लागू किया गया था ये बताइए आप। अट्ठारह का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका आंसर हो जाएगा एक जुलाई दो हज़ार सत्रह, एक जुलाई दो हज़ार सत्रह, अठारह का सी आंसर निकल कर चलाएगा। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया, आगे देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया।
जैसे कि देख सकते हैं बाईस नंबर क्वेश्चन, बाईस में कहा गया चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन द्वारा प्रेरित धारा उत्पन्न करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। क्वेश्चन में कहा गया चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन द्वारा, चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन द्वारा प्रेरित धारा उत्पन्न करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। तो बताइए बाईस का आंसर क्या हो जाएगा। बाईस का आंसर क्या हो जाएगा? तो बाईस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा इसका आंसर, विद्युत चुंबकीय प्रेरणा। विद्युत चुंबकीय प्रेरणा इसका आंसर हो जाएगा बाईस का सी आंसर। तो कहा गया क्वेश्चन में कहा गया चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन द्वारा प्रेरित धारा उत्पन्न करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहलाती है। ऑप्शन सी हो जाएगा बाईस का। उसके बाद चलिए आगे क्वेश्चन की ओर देखिए। आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया चौबीस नंबर क्वेश्चन, चौबीस नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया? चौबीस में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध धर्म से संबंधित एक पवित्र ग्रंथ है। क्वेश्चन में कहा गया निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध धर्म से संबंधित एक पवित्र ग्रंथ है। तो बताइए चार ऑप्शन दिया गया है, चार ऑप्शन बताइए बौद्ध धर्म से संबंधित पवित्र ग्रंथ कौन सा है। बताइए चौबीस का आंसर क्या हो जाएगा? तो चौबीस का आंसर ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा त्रिपटक, त्रि त्रि त्रिपटक इसका आंसर हो जाएगा, चौबीस का डी आंसर हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर, किस प्रकार से क्वेश्चन है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखिए, पच्चीस में क्या कहा गया? पच्चीस में कहा गया कि निम्नलिखित में से किस समूह के तत्वों में अम्लीय ऑक्साइड बनाने की प्रवृत्ति होती है। कहा गया क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस समूह के तत्वों में अम्लीय ऑक्साइड बनाने की प्रवृत्ति होती है। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा पच्चीस का। तो पच्चीस का आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा सोलह। निम्नलिखित में से किस समूह के तत्वों में अम्लीय ऑक्साइड बनाने की प्रवृत्ति होती है, तो किसमें होती है? ऑप्शन डी में, इसका डी में सोलह, इसका आंसर हो जाएगा सोलह। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन किस प्रकार से है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन, छब्बीस में कहा गया डैश मध्य प्रदेश में पाए जाने वाली एक प्रकार की जल संग्रह प्रणाली है। कहा गया क्वेश्चन में कि डैश मध्य प्रदेश में पाए जाने वाली एक प्रकार की जल संग्रह प्रणाली है, तो कौन है ये बताइए। चार ऑप्शन दिया गया नीचे आपको, तो छब्बीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसका आंसर हो जाएगा बंधीस। क्या हो जाएगा? बंधीस इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इसका छब्बीस का। क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया कि डैश मध्य प्रदेश में पाए जाने वाली एक प्रकार की जल संग्रह प्रणाली है, तो कौन है? बंधीस, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी छब्बीस का। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर।
आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया उनतीस नंबर क्वेश्चन, उनतीस में कहा गया अधिकांश जंतुओं में गति इनमें से किस तंत्रों को समन्वित गतिविधि है। कहा गया क्वेश्चन में अधिकांश जंतुओं में गति इनमें से किन तंत्रों की समन्वित गति गतिविधि है। तो बताइए उनतीस का आंसर क्या हो जाएगा। उनतीस का आंसर क्या हो जाएगा? उनतीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा इसका आंसर, पेशी, कंकाल और तंत्रिका तंत्र। क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया अधिकांश जंतुओं में गति इनमें से किन तंत्रों की समन्वित समन्वित गतिविधि है। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। उनतीस का ए हो जाएगा, पेशी, कंकाल और तंत्रिका तंत्र। आप लोग शेयर जरूर कीजिए, क्योंकि शेयर कीजिए और सारा स्टूडेंट जुड़ सकेगा, आपको कंटिन्यू इसका सीरीज चलता ही रहेगा। तो चलिए आगे देखिए तीस नंबर क्वेश्चन, रंग रंगहीन लवण क्या कहलाते हैं? रंगहीन लवण क्या कहलाते हैं? बताइए तीस का आंसर क्या हो जाएगा। तो तीस का आंसर ऑप्शन ए इसका आंसर हो जाएगा ल्यूकोप्लास्टिक। क्या हो जाएगा? ल्यूकोप्लास्टिक इसका आंसर हो जाएगा। जैसे क्वेश्चन में कहा गया रंगहीन रंगहीन लवक लवक क्या कहलाते क्या कहलाते हैं? तो ल्यूकोप्लास्टिक कहलाते हैं। इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा तीस का। तो चलिए आगे क्वेश्चन की ओर देखिए। आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया बत्तीस नंबर क्वेश्चन, बत्तीस में कहा गया यदि अवतल दर्पण किसी वस्तु का वास्तविक उल्टा एवं समान आकार का प्रतिबिंब निर्मित करता है तो वस्तु कहाँ वस्तु कहाँ स्थिर होगा। कहा गया क्वेश्चन में कि यदि वस्तु दर यदि अवतल दर्पण किसी वस्तु वास्तविक उल्टा एवं समान आकार का प्रतिबिंब निर्मित करता है तो वस्तु कहाँ स्थिर होगी, ये बताइए। बत्तीस का आंसर क्या हो जाएगा? तो बत्तीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका आंसर हो जाएगा सी पर। कहाँ होगा? सी पर होगा। तो चलिए आगे क्वेश्चन की ओर। तैतीस नंबर क्वेश्चन देखिए। तैतीस में कहा गया प्रशांत चंद्र महा महान नोबिस इनमें ने इनमें से किसकी स्थापना की है? कहा गया प्रशांत चंद्र महानोबिस ने इनमें से किसकी स्थापना की? तो बताइए तैतीस का आंसर क्या हो जाएगा। तो तैतीस का आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा इसका आंसर, भारतीय सांख्यिकी संस्था। भारतीय सांख्यिकी संस्था को इन्होंने स्थापित किए थे। कौन किए थे? प्रशांत चंद्र महानोबिस ने इन इनमें से किसकी स्थापना की थी? इन्होंने इन्होंने भारतीय सांख्यिकी स्थापना किए थे। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर।
आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया, जैसे कि देख सकते हैं क्वेश्चन, जैसे कि देख सकते हैं तैतालीस नंबर क्वेश्चन, तैतालीस नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया, ये आप लोग को ध्यान से पहले देखना है, क्वेश्चन को पढ़िए किस प्रकार से क्वेश्चन इसका दिया गया है। देखिए क्वेश्चन में कहा गया तैतालीस नंबर क्वेश्चन कहा गया सौ ओम प्रतिरोध वाले एक धातु का तार मोड़कर तार की लंबाई के बराबर प्रतिरोध पर, बराबर परिधि वाले एक वृत्त बनाया जाता है, एक वृत्त बनाया जाता है। वृत्त के दो व्यासक सम्मुख बिंदुओं बिंदुओं को भी तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए, तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। तो क्वेश्चन में कहा गया सौ ओम प्रतिरोध वाले एक धातु के तार है, तार को मोड़कर तार की लंबाई के बराबर परिधि वाले एक वृत्त बनाया गया। एक सौ ओम को जो है इससे एक वृत्त बनाएंगे, वृत्त बनाया गया, वृत्त के दो व्यास होना चाहिए, वृत्त के दो व्यास होना चाहिए। सम्मुख बिंदुओं के बीच तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करने के बोला गया, तुल्य प्रतिरोध, इसका मतलब समांतर क्रम। तो जैसे आप देखिए पहले क्वेश्चन की ओर देखिए, जैसे देखिए ये बनाया गया सौ ओम का, सौ ओम का बनाया गया। इससे अब इससे अब निकालेंगे हम वृत्त की प्रतिरोध, वृत्त निकालेंगे तो वृत्त हम जैसे कि वृत्त बना लिए, ये हो गया ए, ये हो गया बी, ये हो गया ए, ये हो गया बी। उसके बाद देखिए इस सौ ओम का इससे अब हम निकालेंगे तो इसमें एक हो गया पचास ओम और एक हो गया पचास ओम, तो ये ऊपरला हो गया आर वन और ये हो गया are to. अब इससे हम समांतर क्रम निकाल सकते हैं, तो एक बटा आर पी बराबर एक बटा आर वन प्लस एक बटा are to, समझ गए। अब देखिए करना क्या है, तो पहला एक बटा आर वन एक बटा पचास प्लस एक बटा पचास, जब इसको सॉल्व करिएगा तो क्या होगा, एक बटा पच्चीस आ जाएगा, एक बटा पच्चीस आ जाएगा। एक बटा पच्चीस जब आ जाएगा तो एक बटा आर पी लिखे हैं, इसको जब गुना करिएगा एक बटा एक बटा आर पी या बराबर एक बटा पच्चीस, जब इसको तिरछा तिरछी गुना होगा तो आर पी का मान हमको पच्चीस निकल कर चलाएगा। जैसे देख सकते हैं, जैसे देखिए जैसे देखिए एक बटा आर पी बराबर एक बटा पच्चीस, इसको जब सॉल्व इसको इससे गुना करेंगे इसको इससे, तो आर पी बराबर पच्चीस ओम निकल कर चल आया। आर पी बराबर कितना, पच्चीस ओम निकल कर चल आया। इसका आंसर ऑप्शन बी हो गया, तैतालीस का बी इसका आंसर निकल कर चल आया। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर। उसके बाद चलिए आए क्वेश्चन देखिए आगे। देखिए क्वेश्चन में कहा गया सैतालीस नंबर क्वेश्चन, सैतालीस में कहा गया भारतीय संविधान में पंचायत के लिए कितने विषय स्वायत्ताधिकारी तथा सूचीबद्ध हैं। क्वेश्चन में कहा गया कि भारतीय संविधान में पंचायत के लिए कितने विषय स्वायत्ताधिकारी तथा सूचीबद्ध हैं। तो बताइए सैंतालीस का आंसर क्या हो जाएगा। सैंतालीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका आंसर हो जाएगा उनतीस गो। कितना है, उनतीस। भारतीय संविधान पंचायत के लिए कितने विषय स्वायत्ताधिकारी है सूचीबद्ध है, उनतीस गो। तो सैंतालीस का बी आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए आए क्वेश्चन की ओर। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन देखिए। अड़तालीस में कहा गया भारत का पहला ग्राफीय नवाचार केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा। क्वेश्चन में कहा गया भारत का पहला ग्राफीय नवाचार केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा। तो बताइए आप लोग अड़तालीस का आंसर क्या हो जाएगा। तो अड़तालीस का आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, केरल। कहाँ स्थापित किया जाएगा, तो केरल में स्थापित किया जाएगा। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर। उनचास नंबर क्वेश्चन देखिए। उनचास में क्या कहा गया, उनचास में कहा गया छोटा नागपुर पठार इनमें से किस भारतीय राज्य में स्थित है। कहा गया क्वेश्चन में छोटा नागपुर पठार इनमें से किस भारतीय राज्य में स्थित है। तो बताइए उनचास का आंसर क्या हो जाएगा। उनचास का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका आंसर हो जाएगा झारखंड में स्थित है। कहाँ स्थित है, झारखंड में। छोटा नागपुर पठार इनमें से किस भारतीय राज्य में स्थित है, तो झारखंड में। उनचास का बी आंसर हो जाएगा। चलिए आए क्वेश्चन की ओर। देखिए तिरपन नंबर क्वेश्चन में कहा गया विधिक मामलों पर राज्य सरकार को सलाह देने और विविध रूप स्वरूप के अन्य कर्तव्यों का पालन करने का कार्यकारी अधिकारी किसके पास होता है। क्वेश्चन में कहा गया विविध मामलों पर राज्य सरकार को सलाह देने और विविध स्वरूप के अन्य कर्तव्यों का पालन करने का कार्यकारी अधिकार किसके पास होता है। तो तिरपन का आंसर बताइए क्या हो जाएगा।
तो तिरपन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका आंसर हो जाएगा महाअधिवक्ता। महाअधिवक्ता। क्वेश्चन में कहा गया तिरपन नंबर में विविध मामलों पर राज्य सरकार को सलाह देने और विविध स्वरूप के अन्य कर्तव्यों का पालन करने का कार्यकारी अधिकार किसके पास होता है? ऑप्शन सी महाअधिवक्ता के पास होता है। तो तिरपन का सी आंसर हो गया। चलिए आगे क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन छप्पन नंबर क्वेश्चन। छप्पन नंबर क्वेश्चन में कहा गया कि मेघालय की गारो जनजाति के बीच सर्वाधिक लोकप्रिय महोत्सव कौन सा है? क्वेश्चन में कहा गया मेघालय की गारो जनजाति के बीच सर्वाधिक लोकप्रिय महोत्सव कौन सा है? तो छप्पन का आंसर बताइए क्या हो जाएगा। छप्पन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका आंसर हो जाएगा वांगला महोत्सव। क्या हो जाएगा? वांगला महोत्सव। क्वेश्चन में कहा गया छप्पन नंबर में मेघालय की गारो जनजाति के बीच सर्वाधिक लोकप्रिय महोत्सव कौन सा है? तो वागला महोत्सव, ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए संतावन नंबर क्वेश्चन। संतावन नंबर क्वेश्चन में कहा गया किसी दिए गए पारदर्शी माध्यम का अपवर्तनांक एक दशमलव पाँच है, उस माध्यम में प्रकाश की चाल क्या होगी? क्वेश्चन में कहा गया किसी किसी दिए गए पारदर्शी माध्यम का अपवर्तनांक एक दशमलव पाँच है, उस माध्यम में प्रकाश की चाल क्या होगी? तो देखिए प्रकाश की चाल इसका बताइए आंसर हो जाएगा संतावन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका आंसर हो जाएगा दो गुने दस पावर पाँच मीटर प्रति सेकेंड, क्योंकि पारदर्शी माध्यम अपवर्तन कितना एक दशमलव पाँच है, उस माध्यम में प्रकाश की चाल पूछा गया, प्रकाश की चाल कितना हो जाएगा दो गुने दस पावर मीटर प्रति सेकेंड इसका आंसर। अब देखिए कैसे होगा वो आप देखिए, जैसे कि अब देखिए आंसर की इसका किस प्रकार का क्वेश्चन बनेगा वो देखिए। तो जैसे देखिए इसका कैसे बनेगा वो आपको किसी दिए गए पारदर्शी में अपवर्तनांक कितना दिया, अपवर्तनांक हमको दिया गया एक दशमलव पाँच। तो देखिए इसका सूत्र क्या होता है, v बराबर v बराबर होता है, इसका क्या होता है अपवर्त, इसका सूत्र होता है अपवर्तनांक का सूत्र होता है। देखिए अपवर्तनांक का सूत्र होता है क्या वो देखिए, म्यू बराबर सी बाय we इसका सूत्र होता है। म्यू जो होता है ये क्या है, ये अपवर्तनांक है, और सी क्या है निर्वात में प्रकाश की चाल है, और वी क्या है माध्यम में प्रकाश की चाल। उसके बाद देखिए हमको क्या अपवर्तनांक एक दशमलव पाँच दिया गया, अपवर्तनांक कितना एक दशमलव पाँच दिया गया, अपवर्तनांक एक दशमलव एक दशमलव पाँच दे दिए। उसके बाद सी कितना, सी हमको दिया है, सी हमको कितना है निर्वात में प्रकाश की चाल है, निर्वात में प्रकाश की चाल कितना होता है तीन गुने तीन गुने दस पर पावर आठ। उसके बाद उसके बाद आ, उसका भी मतलब होता है, भी मतलब होता है उस माध्यम में प्रकाश की चाल, उस माध्यम में प्रकाश की चाल। तो हमको भी हमको निकालना है तो कैसे निकालेंगे वो देखिए, एक दशमलव पाँच में भी गुना हो जाएगा और उसके बाद जब भाग करिएगा तो एक दशमलव तीन गुने दस पर पावर आठ और बटा एक दशमलव पाँच आ जाएगा। तो भी हमको निकल कर चलेगा, जब दशमलव नीचे है तो ऊपर जाएगा पंद्रह दूना तीस, तो दो गुने दस पावर आठ हो जाएगा, दो गुने दस पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड हो जाएगा। तो इस टाइप से आपको क्वेश्चन में अपवर्तनांक बराबर सूत्र होता है, अपवर्तनांक बराबर सूत्र होता है होता है कि निर्वात में प्रकाश की चाल और बटा माध्यम में प्रकाश की चाल, तो म्यू बराबर सी बाय भी का सूत्र होता है। जो हमको निकालना है उस हमको निकालना क्या बोला, उस माध्यम में प्रकाश की चाल हमको भी निकालने के लिए क्वेश्चन में बोला गया था। तो भी हम निकाले दो गुने दस पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड, संतावन का बी आंसर। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया, आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया इकसठ नंबर क्वेश्चन में, इकसठ नंबर क्वेश्चन में कहा गया विद्युत धारा की चालन की जांच करने के लिए रवि का रवि एक प्रयोग करता है, रवि एक प्रयोग करता है। वह विभिन्न जलीय विलयन या द्रव विद्युत अपघटन के रूप में लेता है और इन इनमें से विद्युत प्रवाहित करने के प्रयास करता है और परिपथ को एक बल्ब से जोड़ता है। निम्न में से किसकी उपस्थिति में बल्ब नहीं जलेगा? क्वेश्चन में कहा गया विद्युत धारा विद्युत धारा के चालन की जांच करने के लिए रवि एक प्रयोग करता है। वह विभिन्न जलीय विलयन या द्रव विद्युत अपघटन के रूप में लेता है और इसमें विद्युत प्रवाहित करने पर यह प्रयास करता है कि और परिपथ को एक बल से जोड़ता है। निम्न में से किसकी उपस्थिति में बल्ब नहीं जलेगा? तो बताइए इकसठ का आंसर क्या हो जाएगा? तो इकसठ का आंसर हो जाएगा, ये आप देख सकते हैं इकसठ का आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए इकसठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन इसका डी आंसर हो जाएगा ऑक्टेन। क्या हो जाएगा? ऑक्टेन इसका, क्योंकि किसकी किसकी उपस्थिति में बल्ब नहीं जलेगा? ऑक्टेन की उपस्थिति में बल्ब नहीं जलेगा। तो चलिए आए क्वेश्चन की ओर।
आगे देखिए बासठ नंबर क्वेश्चन, बासठ में कहा गया एन फेरो वाली एक धारावाही वृत्ताकार कुंडली के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र और समान धारा को वहन करने वाले समान त्रिज्या के एकल वृत्ताकार लूप के कारण उत्पन्न क्षेत्र का अनुपात क्या है। क्वेश्चन में कहा गया एन फेरे वाली एक धारावाही वृत्ताकार कुंडली के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र और समान धारा को वहन करने वाले समान त्रिज्या के एकल वृत्ताकार लूप के कारण उत्पन्न क्षेत्र का अनुपात क्या होगा। बासठ का आंसर क्या हो जाएगा ये बताइए। बासठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसका आंसर हो जाएगा एन अनुपात एक आंसर हो जाएगा, एन अनुपात वन इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया एन फेरो वाली एक धारावाही वृत्ताकार कुंडली के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र और समान धारा वहन करने वाले समान त्रिज्या एकल वृत्ताकार लूप के कारण उत्पन्न क्षेत्र का अनुपात क्या होगा। तो एन अनुपात वन इसका आंसर निकल कर चलाएगा, बासठ का ए आंसर। चलिए आए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए क्वेश्चन अड़सठ नंबर क्वेश्चन देखिए, अड़सठ में कहा गया राजा राम मोहन राय के ठीक बाद ब्रह्म समाज का नेतृत्व किसने किया था। क्वेश्चन में कहा गया राजा राम मोहन राय के ठीक बाद ब्रह्म समाज के नेतृत्व किसने किया था। तो बताइए अड़सठ का आंसर क्या हो जाएगा। तो अड़सठ का आंसर ऑप्शन बी इसका हो जाएगा देवेंद्र नाथ टैगोर। देवेंद्र नाथ टैगोर ने किए थे। अड़सठ का ऑप्शन बी इसका आंसर निकल कर चला आया। चलिए आए क्वेश्चन की ओर। आगे सतहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, सतहत्तर में कहा गया मनुष्य में ऑटोसोम की जोड़ी होती है। कहा गया क्वेश्चन है मनुष्य में ऑटोसोम्स की जोड़ी होती है, तो बताइए मनुष्य में ऑटोसोम कितने होते हैं, कितने जोड़े में होते हैं। सतहत्तर का आंसर बताइए क्या हो जाएगा। तो सतहत्तर का आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ऑप्शन बाईस। ऑप्शन ए इसका हो जाएगा बाईस। मनुष्य में ऑटोसोम ऑटोसोम की जोड़ियां, ऑटोसोम की जोड़ी कितनी होती है, बाईस जोड़ी होती है। कितनी जोड़ी, बाईस। तो इसका आंसर हो जाएगा सतहत्तर का ए। मनुष्य में ऑटोसोम की जोड़ी होती है, बाईस जोड़ी होती है, सतहत्तर का ए आंसर। चलिए आए क्वेश्चन की ओर।
आगे देखिए क्वेश्चन उनासी नंबर क्वेश्चन, उनासी नंबर में कहा गया पुष्प के किन जनन भागों में जनन कोशिकाएं होती है। क्वेश्चन में कहा गया पुष्प के किन जनन भागों में जनन कोशिका होती है। तो बताइए आंसर इसका क्या हो जाएगा, उनासी का आंसर क्या हो जाएगा। तो उनासी का आंसर ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा पुंकेसर एवं स्त्री केसर। पुष्प के किन जनन भागों में जनन कोशिकाएं होती है, तो किसमें होती है, ऑप्शन डी पुंकेसर एवं स्त्री केसर में। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन की ओर। जैसे देखिए आगे क्वेश्चन में क्या कहा गया, अस्सी नंबर क्वेश्चन, अस्सी में कहा गया यदि किसी चालक के टर्मिनलों के बीच पाँच वोल्ट का विभवांतर आरोपित करने पर उसमें दो दशमलव पाँच एम्पियर में धारा उत्पन्न होती है, चालक का प्रतिरोध क्या होगा। तो देखिए प्रतिरोध ही पूछा गया हमको, तो इसको कैसे बनाना वो देखिए, प्रतिरोध पूछा गया तो कैसे करना क्वेश्चन को ये देखिए। वोल्ट V बराबर वोल्ट हमको दिया गया कितना पाँच, उसके बाद एम्पियर हमको कितना दिया गया आई बराबर दो दशमलव पाँच। तो वो क्या प्रतिरोध पूछा गया, V बराबर क्या होता है, V बराबर I R, V बराबर I R. अब देखिए हमको क्या प्रतिरोध पूछा गया, V कितना है, V कितना है पाँच, I कितना है दो दशमलव पाँच, दो दशमलव पाँच, दशमलव उठेगा ऊपर जीरो, पच्चीस दूना सौ, तो कितना होगा दो एम्पियर इसका आंसर, दो ओम इसका आंसर निकल कर चला आएगा, अस्सी का ए आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार क्वेश्चन को सॉल्व करना, क्योंकि चालक का प्रतिरोध पूछा गया तो प्रतिरोध हम निकाल ले, V बराबर I R होता है, आई हम V हमको पता है, आई पता है, आर हम निकाल लिए, आर हमको पूछा गया कितना आ गया दो ओम, ऑप्शन ए इसका आंसर हो गया उनासी अस्सी का ए आंसर। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर। आगे देखिए इक्यासी नंबर क्वेश्चन में, इक्यासी में क्या कहा गया, डैश बनाने में ईस्ट का उपयोग किया जाता है, डैश बनाने में ईस्ट का उपयोग किया जाता है। तो बताइए इक्यासी का आंसर क्या हो जाएगा, इक्यासी का आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, शराब। डैश बनाने में ईस्ट का प्रयोग किया जाता है, शराब बनाने में ईस्ट का उपयोग किया जाता है, तो इक्यासी का सी आंसर हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर। अस्सी का जो देखिए अस्सी का आंसर बी होगा, क्योंकि यहाँ जो दो दशमलव पाँच एम मीटर एम्पियर है तो वही फार्मूला लगेगा, V बराबर I R, वही फार्मूला लगेगा, वही फार्मूला लगेगा। जैसे देख सकते हैं, देखिए क्वेश्चन को, इसका बी आंसर होगा कैसे वो देखिए, V बराबर I R, तो हमको आर निकालना है, आर बराबर V by I. तो अब देखिए V हमको कितना मालूम है पाँच वोल्ट, पाँच वोल्ट दे दिए। उसके बाद आई हमको धारा कितना दो दशमलव पाँच मीटर एम्पियर है, इसको अब चेंज करना हमको, तो जैसे करना क्या है दो दशमलव पाँच गुने दस पर पावर माइनस तीन, तब हो जाएगा मीटर हट जाएगा, मीटर हट जाएगा, सिर्फ एम्पियर में चलाएगा। तो जैसे देखिए करना क्या, इसको यहाँ नीचे दो दशमलव पाँच गुने दस पर पावर माइनस तीन, अब देखिए करना है दशमलव हटाएंगे जीरो ऊपर, पचास दून पच्चीस दूना पचास दो हो गया। अब ये दस दशमलव दस पर पावर माइनस तीन है, ये ऊपर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा दस पर पावर तीन, तो अब हो जाएगा क्या दो पर पावर तीन तीन जीरो है, दो पर तीन को जीरो हो जाएगा, ये हो गया दो हज़ार। तो ऑप्शन बी इसका अस्सी का बी हो जाएगा आंसर। चलिए आए क्वेश्चन की ओर, आगे देखिए क्वेश्चन, आगे देखिए क्वेश्चन अट्ठासी नंबर क्वेश्चन। अट्ठासी में कहा गया आज की परिदृश्य में मनुष्य की अब अभिवृत्ति में हुए किस परिवर्तन ने अजैविकीकरण अपशिष्ट के उत्पादन कुछ हद तक कम करने की सहायता की है। क्वेश्चन में कहा गया आज की परिदृश्य में मनुष्य की अभिवृत्ति में हुए किस परिवर्तन ने अजैविकीकरण अपशिष्ट के उत्पादन को कुछ हद तक कम करने में सहायता की है। तो अट्ठासी का आंसर क्या हो जाएगा, अट्ठासी का आंसर हो जाएगा ऑप्शन इसका ए आंसर हो जाएगा जूट के थैलों का उपयोग। क्वेश्चन में कहा गया अट्ठासी नंबर क्वेश्चन में आज के परिदृश्य में मनुष्य की अभिवृत्ति में हुए किस परिवर्तन ने अजैविक निम्नीकरणीय अपशिष्ट के उत्पादन को कुछ हद तक कम करने में सहायता की है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जूट की थैलियों का उपयोग, ऑप्शन ए अट्ठासी का। उसके बाद चलिए आए क्वेश्चन आगे देखिए क्वेश्चन में कहा गया नवासी नंबर क्वेश्चन, नवासी में कहा गया केंद्रीय भारतीय भाषा संस्था सी आई I L ने इनमें से किस शहर में स्थित है। क्वेश्चन में कहा गया केंद्रीय भारतीय भाषा संस्था इनमें से किस शहर में स्थित है। तो बताइए नवासी का आंसर क्या हो जाएगा। नवासी का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मैसूर में। कहाँ स्थित है? मैसूर। केंद्रीय भारतीय भाषा संस्था इनमें से किस शहर में है? मैसूर में। नवासी का ऑप्शन बी आंसर। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर देखिए नब्बे नंबर क्वेश्चन, नब्बे नंबर क्वेश्चन में कहा गया न्यूलैंड के अष्टक क्रमशः डैश से शुरू होते हुए और डैश पर समाप्त होते हैं। क्वेश्चन में कहा गया न्यूलैंड के अष्टक क्रमशः डैश से शुरू होते हैं और डैश पर समाप्त होते हैं। तो बताइए इसका आंसर नब्बे का क्या आंसर हो जाएगा। तो नब्बे का आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा इसका आंसर। न्यूलैंड के अष्टक नियम, अष्टक क्रमशः डैश से शुरू होते हैं और डैश पर समाप्त हो जाते हैं। ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा नब्बे का डी आंसर। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर आगे देखिए क्वेश्चन तिरानवे नंबर क्वेश्चन, तिरानवे नंबर क्वेश्चन में क्या कहा गया, एक तत्व ए जल के साथ अभिक्रिया करके एक विलयन बनाता है जो पॉलीथीन फिनोलोथीन के विलयन को गुलाबी कर देता है। तत्व ए के डैश होने की सर्वाधिक संभावना है। क्वेश्चन में कहा गया एक तत्व ए जल के साथ अभिक्रिया करके एक विलयन बनाता है जो फिनोलोथेलिन के विलयन को गुलाबी कर देता है और तत्व ए के डैश होने की सर्वाधिक संभावना है। तो बताइए तिरानवे का आंसर क्या हो जाएगा। तो तिरानवे का आंसर ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम एम जी, इसका आंसर हो जाएगा तिरानवे का बी आंसर हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर देखिए चौरानवे नंबर क्वेश्चन, चौरानवे नंबर क्वेश्चन में कहा गया जब किसी वस्तु को लेंस से टू एफ की दूरी पर रखा जाता है तो उत्तल लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन एम को डैश द्वारा दर्शाया जाता है। क्वेश्चन में कहा गया जब किसी वस्तु को लेंस से टू एफ के दूरी पर रखा जाता है तो उत्तल लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन एम को डैश द्वारा दर्शाया जाता है। तो चौरानवे का आंसर क्या हो जाएगा, चौरानवे का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका आंसर हो जाएगा एम बराबर माइनस वन, एम बराबर माइनस वन इसका आंसर हो जाएगा चौरानवे का सी आंसर। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर देखिए संतानवे नंबर क्वेश्चन, संतानवे नंबर क्वेश्चन कहा गया दी गई रासायनिक अभिक्रिया में निम्न में से कौन सी रासायनिक जातियां क्रमशः ऑक्सीजन ऑक्सीकारक और अपचायक के रूप में कार्य करती है। क्वेश्चन में कहा गया दी गई रासायनिक अभिक्रिया में निम्न में से कौन सी रासायनिक जातियां क्रमशः ऑक्सीकारक और अपचायक के रूप में कार्य करती है। जैसे कि दिया गया two L two A L plus F F E two O three तीर का चिन्ह A L two plus O three plus two F E. तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। संतानवे का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका आंसर हो जाएगा F E two O three और ए एल, क्योंकि ऑक्सीकारक है कौन है ऑक्सीकारक F E two O three और अपचायक कौन है ए एल है अपचायक। तो इसका आंसर संतानवे हो जाएगा ऑप्शन सी आंसर। आगे चलिए क्वेश्चन की ओर देखिए आगे क्वेश्चन निन्यानवे नंबर क्वेश्चन, निन्यानवे नंबर क्वेश्चन में कहा गया भारत सरकार द्वारा क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था। क्वेश्चन में कहा गया भारत सरकार द्वारा क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था। तो बताइए निन्यानवे का आंसर क्या हो जाएगा। निन्यानवे का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छिहत्तर में। कब? उन्नीस सौ छिहत्तर में, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया भारत सरकार द्वारा क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था, तो उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था।
चलिए आइए क्वेश्चन की ओर। सौ नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन में कहा गया किसी चालक का प्रतिरोध इनमें से किस पर निर्भर नहीं करता है। क्वेश्चन में कहा गया किसी चालक का प्रतिरोध इनमें से किस पर निर्भर नहीं करता है। तो चार ऑप्शन दिया गया, बताइए किस पर निर्भर नहीं करता है। तो सौ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चालक से होकर प्रवाहित होने वाली धारा, इस पर निर्भर नहीं करता। कौन नहीं करता? चालक का प्रतिरोध चालक से होकर प्रवाहित होने वाली धारा पर निर्भर नहीं करता। करता किस पर? चालक का तापमान पर, चालक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर, चालक की लंबाई पर।